हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट दिखाने वाला हूं कि कैसे आप अपने Instagram के डिलीटेड फ़ोटोज़ पोस्ट आप रिकवर कर सकते हो। फ्रेंड यदि चाहे वह गलती से डिलीट हुआ हो या फिर फ्रेंड रिसेंटली में आपने डिलीट किया है तो कैसे उसे आप रिकवर कर सकते हैं। मात्र दो स्टेप्स हैं और एक सेटिंग है दोस्तों, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। वीडियो को आप इसके बिल्कुल मत करिएगा, लास्ट तक देखिएगा, आपको दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप रिकवर कर पाओगे। सबसे पहले चलिए मैं आपको टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, आप Instagram को ओपन कर लीजिए। दोस्तों Instagram को ओपन करके आप अपने ऑप्शन पर यहाँ पर अपने प्रोफाइल पर आ जाइए। दोस्तों सबसे पहले जिस भी आईडी का आपको वीडियोस post recover करना है वो यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो कि वो एक्टिव है या नहीं है, ठीक है। यहाँ से ब्लू कलर का टिक आ जाएगा यदि एक्टिव है तो। अब दोस्तों अब जैसे आपने यहाँ से इस आईडी का आपका फ़ोटोज़ या पोस्ट डिलीट हुआ था तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ से मेरा कोई भी पोस्ट एक मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, चलिए मैं इसको डिलीट कर देता हूँ दोस्तों, यहाँ से मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और ये चीज़ डिलीट हो जाएगी। अब दोस्तों मैं इसको रिकवर करके आपको दिखाऊंगा कि इसको मैं रिकवर कैसे करता हूं। और दोस्तों एक फ़ोटो भी यदि आप बोलोगे तो मैं फ़ोटो भी इसको एक डिलीट कर देता हूं, ठीक है। तो दोस्तों इसकी एक फ़ोटो भी मैं डिलीट करके दिखा देता हूं आपको, शायद फ़ोटो मेरे इस पर है नहीं, तो यदि आपके इस पर फ़ोटो है तो आप फ़ोटो भी सिमिलर रिकवर कर पाओगे। जैसे हम वीडियो करने वाले हैं उसी तरह से आप फ़ोटो को भी रिकवर कर पाओगे। तो दोस्तों एक्चुअल में मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा कि पहले आपका जो है तो रिकवर करने का ऑप्शन your account से हो जाता था, यानी सेटिंग में जाते थे आप और अकाउंट के ऑप्शन पे जाते थे तो यहाँ से आपको रिकवरी का ऑप्शन मिल जाता था। बट रिसेंटली में क्या है कि ये चीज़ हमें ऑप्शन दिख ही नहीं रहा, तो आप कैसे यहाँ इसे रिकवर कर पाओगे उसके लिए चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ज़्यादा टाइम वेस्ट आपका नहीं करता हूँ। दोस्तों यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है, बस एक चीज़ करनी है आपको, जो चीज़ मैं करने वाला हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड उसके लिए आपको सिंपली कुछ नहीं करना है। आपको एक चीज़ और मैं क्लियर करना चाहूँगा कि यहाँ पर जो है your setting option पे आप अकाउंट के ऑप्शन पे आते थे तो रिसेंटली डिलीटेड का ऑप्शन आता था, बट अब नहीं आ रहा है, तो वो ऑप्शन कहाँ गया है और आप कहाँ से रिकवर करोगे। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ क्लियर करना चाहूँगा कि आप चाहो तो इसको डायरेक्टली यहाँ पर क्लिक करिए और your activity पे जाकर आप यहाँ से आएंगे और यहाँ पर रिसेंटली डिलीटेड ऑप्शन आपको मिल जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो रिसेंटली डिलीटेड का ऑप्शन यहाँ पर आप देख सकते हो, जो मैंने अभी रिसेंटली में डिलीट किया है, तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी वो चीज़ें आ रही हैं जो चीज़ मैंने रिसेंटली में डिलीट किया है। और वीडियोस का ऑप्शन में आप वीडियो भी देख सकते हो जो मैंने अभी अभी जस्ट डिलीट किया है, ठीक है। तो अभी ये जो चीज़ें डिलीट हुई हैं रिसेंटली में तो वो चीज़ यहाँ पर आ रही हैं। दोस्तों अब उसको रिकवर कैसे करना है, रिकवर करने के लिए आपको सिंपली ये तीस दिन के अंदर आप इसको रिकवर करना होता है। तो दोस्तों इसको तीस दिन के अंदर रिकवर करने के लिए आप इसको यहाँ पर क्लिक करिए, जो है तो रीस्टोर पर क्लिक कर दीजिए, तो ये रीस्टोर हो जाएगा, ठीक है। आपको तीस दिन के अंदर इसको रिस्टोर करना होता है। इसी तरह से आप फ़ोटो पर क्लिक कर लीजिए और फ़ोटो पर क्लिक करके यहाँ पे आकर रीस्टोर पर क्लिक करिए और रीस्टोर पर क्लिक कर दीजिए।
दोस्तों यहाँ पर एक मेल आईडी मांगेगा आपसे, जहाँ पर इसको आपको भेजना है, रिकवर करना है, रिस्टोर करना है। आप रिस्टोर कर लीजिए, फिर से इसको आप instagram में अपलोड कर सकते हैं। सो आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। यदि दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।